Welcome to new lesson. आज के लेसन में मैं आपसे एक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग एड है YouTube की, उसके बारे में बात करूंगा। पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि वो कौन सी एड है। तो जैसे मैं प्लस करके न्यू कैंपेन बनाता हूं और यहाँ पे मैं जाता हूं create a campaign without a goal. यहाँ पे मैं लेता हूं वीडियो। तो देखो यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है ad sequence, right, ad sequence. अब देखो ये एड sequence बड़ी ही जबरदस्त चीज है। आप देखो पहले एक बार समझो कि एड sequence कैसे काम करती है, देन हम आगे देखेंगे। अब एड sequence क्या होता है कि सपोज करो आप यहां पे एक ऑडियंस है, राइट, ये आपकी ऑडियंस है और इस ऑडियंस को आप क्या कर रहे हो, इस ऑडियंस को आप एड दिखा रहे हो। अब आप क्या चाहते हो कि आपने एक वीडियो बनाई, से इसको मैं बोलता हूं वीडियो नंबर वन। अब आप चाहते हो कि ये वाली ऑडियंस सबसे पहले ये वीडियो देखे, देन जब ये वीडियो देख ले तब वो कौन सी वीडियो देखे, तब वो देखे वीडियो नंबर टू। जब वो वीडियो नंबर टू देख ले तो वो वीडियो नंबर थ्री देखे, जब वो ये देख ले तो वो वीडियो नंबर फोर देखे, जब वो ये देख ले तो वो वीडियो नंबर फाइव देखे, जब वो ये देख ले तब वो देखे वीडियो नंबर सिक्स। तो ये क्या कर रहे हो आप, sequence सेट कर रहे हो कि नंबर वन ये रहेगा, नंबर टू ये रहेगा, नंबर थ्री ये रहेगा, नंबर फोर ये रहेगा, नंबर फाइव ये रहेगा and this would be number six. तो आपने एक sequence सेट की, राइट। अब सीक्वेंसिंग सेट करने से होता क्या है कि आप अपना मार्केटिंग मैसेज बड़े ही ऑप्टिमाइज्ड तरीके से डिलीवर कर सकते हो। मतलब आप अपना मार्केटिंग मैसेज ऐसे डिलीवर कर सकते हो कि आप क्या चाहते हो कि सबसे पहले ऑडियंस को आप ये बताओ, देन आप ऑडियंस को ये चीज बताओ जो इससे मे बी लिंक्ड हो, देन आप ऑडियंस को नई चीज बताओ जो कि इससे लिंक्ड हो, है ना। तो बड़े sequence तरीके में आप अपना मार्केटिंग मैसेज अपने ऑडियंस तक डिलीवर कर सकते हो। बहुत ही जबरदस्त, बहुत ही ज्यादा पावरफुल एड टाइप है, बहुत ही ज्यादा पावरफुल। अब इसको कैसे यूज करना है तो आप अभी देख सकते हो, जस्ट मैंने क्या था create a campaign without a goal, then video, then यहां पे मुझे लेना है एड sequence. क्या लोगे, एड sequence, और देन करोगे कंटिन्यू, राइट। क्या लिया, एड sequence, देन किया कंटिन्यू, और यहां पे आपसे कैंपेन का नाम पूछ रहा है तो से कैंपेन का नाम लिख देता हूं एड sequence. अब बिडिंग स्ट्रेटेजी देखो क्या है इसमें, एड sequence में अगेन दो टाइप के बिड आप लगा सकते हो। पहला टारगेट सीपीएम और दूसरा है मैक्सिमम सीपीवी। मैक्सिमम सीपीवी आपको पता ही है क्या होता है कि आप एक व्यू के कितने पैसे देना चाहते हो, दैट इज मैक्सिमम सीपीवी। दूसरा क्या है, टारगेट सीपीएम, कि आप हजार इंप्रेशन के लिए कितने पैसे देना चाहते हो, ठीक है, आप हजार इंप्रेशंस के लिए कितने पैसे देना चाहते हो, that is target CPM, right. हम यहाँ पे क्या लेते हैं, टारगेट सीपीएम। देन डेली या कैंपेन टोटल, कितना आप पैसे खर्च करना चाहते हो, हम लगा देते हैं डेली। से मैं डेली हजार रुपए खर्च करना चाहता हूं। नेटवर्क आपका YouTube वीडियोस है, बाय डिफॉल्ट हमें YouTube वीडियोस ही रखना है। लैंग्वेज और लैंग्वेज कंट्री इंडिया। demographics आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी चीजें सेम है जैसे हम पहले करते आए हैं। ऑडियंस आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हो, इन्वेंट्री एक्सक्लूडेड, जो भी आप देखते आए हो सब वैसे ही ले सकते हो। देन ऑप्टिमाइजेशन आप अब तक देखते आए हो, कितनी बार हम देख चुके हैं कि ऑप्टिमाइजेशन इवेंट आप ले सकते हो। देन डिवाइसेस हम कितनी बार देख चुके हैं कि सेम चीज, सेम मैं टीवी स्क्रीन पे नहीं दिखाना चाहता तो मैंने टीवी स्क्रीन वहां से हटा दिया। देन फ्रीक्वेंसी मैं सेट कर सकता हूं। अब देखो फ्रीक्वेंसी कैपिंग क्या है, जो आपकी एड है या जो आपका एक sequence है वो पर थर्टी डेज आपके यूजर को एक बार दिखेगा, राइट। आपका हर sequence आपके यूजर को हर थर्टी डेज में एक बार दिखेगा। आपकी फ्रीक्वेंसी कैपिंग, इसे हम चेंज नहीं कर सकते। एड शेड्यूल, आप शेड्यूल मंडे ट्यूसडे वो सेट कर सकते हो। अब देखो असली मजा यहां पे है। बाकी अब तक जो आपने देखा था वो तो नॉर्मल सारी एड्स जैसा है, जो आप तक, जो आप अभी तक, अ, YouTube की एड्स देखते आए हो, आपने उन सारी एड्स में जो देखा है सब सेम है, फर्क है बस यहां create your video ad sequence step. अब देखो आ रहा है न्यू स्टेप, तो ये रहा मेरा न्यू स्टेप, ठीक है। यहां से करते हैं ओके, गॉट इट। अब ये देखो एड ग्रुप का नेम पूछ रहा है ना, तो नाम लिख देते हैं sequence वन। देन आपको यहाँ पे डालनी है अपनी YouTube वीडियो, तो ये रही मेरी YouTube वीडियो, तो ये रही मेरी वीडियो वन। से मैं चाहता हूं सबसे पहले यूजर को दिखे वीडियो वन, तो ये मैंने किया कॉपी, यहां से लिंक लिया, यहां पे पेस्ट किया, वीडियो वन आ गई। अब ये वीडियो कैसे दिखानी है, स्किपेबल इन स्ट्रीम या नॉन स्किपेबल इन स्ट्रीम, तो हम ले लेते हैं स्किपेबल इन स्ट्रीम, पांच सेकंड बाद लोग स्किप कर सकते हैं। देन हमें लेना है यूआरएल, ठीक है, कहां पे हम ट्रैफिक भेजना चाहते हैं, तो वो मैंने यहाँ पे ले लिया यूआरएल अपना, लैंडिंग पेज का लिंक है बेसिकली, और, अ, एच टी टी पी एस है, इसको ले लेते हैं। कॉल टू एक्शन है ना, तो कॉल टू एक्शन यहाँ पे हमें क्या डालना है, शॉप नाउ डाल देते हैं, शॉप नाउ, और हेडलाइन डाल देते हैं से बेस्ट शर्ट्स, ठीक है, और यूआरएल ऑप्शन आपको पता ही है, और एड का नाम हमने रख दिया sequence वन। बिडिंग, कितने बिड देना चाहते हो आप, राइट। नेक्स्ट थिंग इज कितनी बिडिंग करना चाहते हो, हजार इंप्रेशंस के लिए कितने पैसे देना चाहते हो, तो से मैंने कर दिया दो सौ रुपए, राइट, बिड सेट कर दी मैंने। आप हमेशा बिडिंग देखो दो तरीके हैं जो मैं आपको पहले बता चुका हूं, या तो कम से स्टार्ट करो और धीरे-धीरे बढ़ाओ, या ज्यादा से स्टार्ट करो और धीरे-धीरे कम करो। अगर आप कम से स्टार्ट करोगे तो फिर आप देखोगे क्या एड की इंप्रेशन आ रहा है, डिलीवरी आ रही है। अगर एड का इंप्रेशन नहीं आ रहा, डिलीवरी नहीं आ रही, देन सीपीएम को धीरे-धीरे इंक्रीज करो। अगर आप ज्यादा से स्टार्ट कर रहे हो फिर देखो कि क्या इंप्रेशन आ रहा है, डिलीवरी आ रही है, अगर आ रही है देन धीरे-धीरे डिक्रीज करो, बहुत ही आसान है।
और इसे मैं कर देता हूं ऐड टू sequence. अब देखो ये तो था स्टेप नंबर वन। अब देखो मेरे से पूछ रहा है स्टेप नंबर टू, ये स्टेप वन देन स्टेप टू। तो अब आ गए हम न्यू स्टेप। अब देखो ये पूछ रहा है कि अगला स्टेप कब दिखे। अभी देखो क्या रख कर रखा है, step one, sequence one, step one, step one के बाद आएगा स्टेप टू। तो ये पूछ रहा है स्टेप टू कब दिखे। पहला एक ऑप्शन क्या है, इंप्रेशन, मतलब अगर मेरी पहला जो वीडियो है स्टेप नंबर वन है वो एड एक बार किसी को दिख जाए बस, उसके बाद ये मेरी एड आए स्टेप नंबर टू। या दूसरा है व्यू, कि अगर कोई मेरा पहला स्टेप जो है, पहली वीडियो जो है वो मेरी कोई देखे उसके बाद आए मेरा स्टेप नंबर टू। या लास्ट ऑप्शन क्या है, स्किप, कि अगर मेरा स्टेप नंबर वन किसी ने स्किप कर दिया तो फिर उसको क्या दिखे, वीडियो नंबर टू, राइट। तो क्या ऑप्शन सेलेक्ट कर सकता हूं, कैंसिल करो। देखो जैसे स्टेप नंबर वन है तो अब मेरे पास क्या ऑप्शन है, तीन ऑप्शन है। पहला, अगर ये वीडियो किसी को दिखे, इंप्रेशन आए जस्ट, तो मेरा स्टेप नंबर टू आए। दूसरा, अगर कोई ये वीडियो मेरी व्यू करे तब मेरा स्टेप नंबर टू आए। या तीसरा, अगर ये वीडियो कोई स्किप करे तब मेरा स्टेप नंबर टू आए। ठीक है, व्यू क्या मानता है YouTube, YouTube में व्यू का मतलब होता है अगर आपकी वीडियो, अगर आपकी वीडियो थर्टी सेकेंड्स से ज्यादा है, अगर आपकी वीडियो थर्टी सेकेंड से ज्यादा है तो लोग आपकी वीडियो को देखें एटलीस्ट थर्टी सेकेंड्स, या फिर आपके वीडियो के साथ करें कोई एंगेजमेंट, तब YouTube इसे क्या मानता है, व्यू। या फिर अगर आपकी वीडियो है थर्टी सेकेंड से कम, थर्टी सेकेंड से कम है, तो या तो वो पूरी वीडियो देखें या आपकी एड के साथ करें एंगेजमेंट। एंगेजमेंट का मतलब होता है कमेंट करना, लाइक करना, क्लिक करना, तो उसे वो व्यू मानता है, राइट। बहुत ही सिंपल। अब मैं आता हूं स्टेप टू पे। मैं चाहता हूं कि स्टेप टू तब दिखे भैया जब लोग पहली व्यू, स्टेप मेरा व्यू करे। ठीक है, व्यू आ गया, इसको मैं लिख देता हूं sequence टू, और यहां पे मेरे को डालनी है अपनी YouTube वीडियो। तो ये रही मेरी YouTube वीडियो, इसे कर दो शेयरेबल लिंक, यहां कर दो पेस्ट। बाकी ये सब चीजें चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो। बिडिंग मैं अगेन दो सौ डाल देता हूं और ऐड टू sequence. अब देखो sequence क्या बन गया, इसको जैसे ही कोई व्यू करे तो ये वीडियो आ जाए। अब देखो एक ये ऑप्शन क्या दे रहा है, स्किप, कि अगर कोई इसको स्किप कर दे तो उसको क्या वीडियो दिखाना चाहते हो, तो वो मैं यहां से सेट कर सकता हूं। तो से मैं चाहता हूं जैसे ही कोई ये वीडियो स्किप कर दे तो उसको मेरी दिख जाए ये वाली वीडियो। ठीक है, देख रहे हो कितना पावरफुल है।
sequence 3, ये रही मेरी वीडियो, बाकी चीजें सेम रखेंगे, तो कर देता हूं 200, परफेक्ट। ठीक है, ये रही मेरी पहली वीडियो। इसे जैसे ही कोई देख ले तो दूसरी वीडियो आ जाए, अगर पहली को कोई स्किप कर दे तो क्या होगा भैया, तब उसको ये वीडियो आ जाएगी, राइट। अब अगर कोई ये वीडियो देख ले तो अब मेरी आ सकती है नया स्टेप, स्टेप नंबर 3। तो न्यू स्टेप किया, व्यू के बाद आ रहा है, राइट। अब इसे कर दिया मैंने sequence 4 और यहां पे डाल दी मैंने अपनी वीडियो, बाकी सारी चीजें सेम, 200, ऐड टू sequence, राइट। अब ऐसे आप चाहो तो जितने sequences हैं क्रिएट कर सकते हो। अब क्या हो, जब इसको कोई देख ले फिर क्या हो, तो यहाँ पे नया स्टेप, इसको कोई देख ले तो क्या हो, नया स्टेप। तो आप ऐसे ही मल्टीपल स्टेप्स ऐड कर सकते हो और बहुत बढ़िया से अपना मार्केटिंग मैसेज लोगों को डिलीवर कर सकते हो, बहुत ही जबरदस्त तरीके से, बहुत ही ज्यादा पावरफुल ऐड है, राइट। और जब आप सारे अपने स्टेप्स डाल दो, देन आपको क्या करना है, सिंपल क्रिएट कैंपेन। देखो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम दिखा रहा है, step has a problem to fix. अब देखो क्या प्रॉब्लम है, इसको एडिट करो, यहां से पता चल जाएगी problem. Final URL is invalid, URL ये देखो गलत है, है ना, तो इसे कॉपी करो और इसे डन कर दो। और देखो यहाँ पे कॉमा आ गया है ना यूआरएल में, इसीलिए इसे भी डन कर दो और इसे भी डन कर दो और यहाँ आओ, इसे भी डन कर दो। ठीक है, यूआरएल चेंज किया, अब करो क्रिएट कैंपेन।